Good morning dear student. Welcome you all on my Arvind Geographyverse YouTube channel. Dear students, today we are going to study very important topic of bio, that is endocrine system. आज हम endocrine system पढ़ेंगे और पूरे सिलेबस के थ्रू उसके अंदर जो इंपॉर्टेंट endocrine ग्लैंड्स हैं उनको भी हम स्टडी करेंगे। hormones, उनका साइड इफेक्ट, उनका अंडर सिक्रीशन, ओवर सिक्रीशन, ये सारा टॉपिक हम कवर करेंगे एक सिंपल से स्लाइड में, जो बहुत तेज़ी से कम समय में हम इसको कंप्लीट करेंगे। ओके, आप देखें, first we are going for the important word, the endocrine system. हम सोचे कि endocrine system है क्या, ठीक है। It is the message that uses hormone to regulate distant organs, यानी ये वो मैसेज है जो hormones का, का सहायता लेता है, यानी ये hormones के थ्रू जो हमारे शरीर में जो दूर ऑब्जेक्ट हैं, डिस्टेंस ऑर्गन्स, उन पे ये असर करता है। ओके, और ये ऐसा किस प्रकार करता है? It does by circulatory system, यानी ये सर्कुलेटरी सिस्टम यानी हमारा जो ब्लड का फ्लो है उसका यूज करता है और hormones के थ्रू ये अपना काम करता है। मतलब endocrine system hormones के सहायता से ब्लड के थ्रू किसी भी टारगेट ऑर्गन्स पे ये असर करता है, काम करता है। I hope ये समझ में आ गया। इसमें दो इंपॉर्टेंट फैक्टर्स जो इन्वॉल्व हैं, फर्स्ट is blood, यानी ब्लड हो गया हमारा जो सर्कुलेटरी सिस्टम हो गया, और दूसरा हो गया केमिकल हार्मोन, यानी हार्मोन एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र करके किसी भी पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट, अ, या बॉडी पार्ट पे ये असर करता है, लेकिन किसके सहायता से? वो ब्लड के सहायता से, ठीक है, जिसको हम क्या बोलेंगे, circulatory system. Endocrine system is made up of number of glands. खास बात देखें, it is made up of number of glands. ये इसमें बहुत सारे ग्लैंड्स हैं जिनको आप क्या बोलते हो, endocrine glands, ठीक है। अब एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम बात करें तो, अ, डिफरेंस बिटवीन एंडोक्राइन और एक्सोक्राइन ग्लैंड बहुत ही खास है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पहला अगर हम सवाल बात करें कि endocrine ग्लैंड्स क्या हैं, देखो this are the glands which has no duct. सबसे खास बात, यानी ये वो ग्लैंड्स हैं जिनके पास कोई डक्ट नहीं है। डक्ट नहीं का मतलब डक्ट क्या होता है, सपोज करो अगर ये कोई ग्लैंड हो गया, ठीक, यहाँ से अगर सिक्रीशन हो रहा है तो ये अपना जो सिक्रीशन है ना किसी एक पर्टिकुलर जगह पे स्टोर करता है, ठीक है, तो यहाँ इसको डक्ट बोलते हो आप। लेकिन ये डक्ट पाइप के टाइप स्ट्रक्चर भी हो सकता है या इस पर्टिकुलर कहीं स्टोरेज होने वाले पर्टिकुलर पॉकेट या जगह को भी हम डक्ट बोल सकते हैं। तो ओवरऑल जो endocrine ग्लैंड्स है ना, दे आर डक्टलेस, यानी इनके अंदर डक्ट नहीं है, ये अपने जो hormones हैं इनको सीधे ब्लड में रिलीज करते हैं। खास बात, this glands release their blood, uh, their secretion directly into the circulatory system, that is blood. यानी endocrine ग्लैंड्स वो ग्लैंड्स हैं जो अपना सिक्रीशन सीधे ब्लड में छोड़ते हैं। कहाँ छोड़ते हैं? ब्लड में छोड़ते हैं। I hope ये आपको क्लियर हो गया।
दे सिक्रीट हार्मोन, यानी देखो ये हार्मोन तो सिक्रीट करते ही है, इसमें कोई डाउट नहीं है। They secrete hormone directly into the bloods, okay, कोई दूसरा इसमें वो डिफिनीशन नहीं है। आप एग्जाम्पल्स देख लें, adrenal gland हो गया, पैंक्रियास हो गया, पिट्यूटरी हो गया, ये कुछ इसके एग्जाम्पल्स हैं। अगर हम आगे चलें, it secretes hormone, it secretes chemical hormone, यानी ये क्या सिक्रीट करता है, केमिकल हार्मोन, यानी hormones को ये रिलीज करता है, ठीक है। और इंपॉर्टेंट वर्ड किसके थ्रू, ब्लड वेसल्स के थ्रू। तो I hope आपको ये दो पॉइंट्स याद हो गए। तो ये बेसिक है कि endocrine और एक्सोक्राइन ग्लैंड्स में क्या डिफरेंस है। अगर वही हम दूसरी तरफ बात करें, what is the, what are the exocrine glands, यानी एक्सोक्राइन ग्लैंड्स क्या है, तो that glands which secrete their secretion into the duct, यानी वो डायरेक्टली वो ब्लड में नहीं पोर करते हैं, वो पहले डक्ट में अपने सिक्रीशन को पोर करेंगे, फिर वहाँ से जो ज़रूरत पड़े तो वो कहीं भी जा सकता है। एग्जाम्पल देखें, this are the gland which substance opening duct into our body surface, यानी इनका जो सिक्रीशन है, जैसे हार्मोन रिलीज कर रही है, ठीक, अगर endocrine ग्लैंड्स तो endocrine ग्लैंड्स कहाँ सिक्रीट करेंगे, ब्लड के अंदर, लेकिन जो एक्सोक्राइन ग्लैंड्स हैं उनका सिक्रीशन ब्लड में नहीं होता है। ओके, एग्जाम्पल्स देख लें, स्वेट ग्लैंड यानी जो हमारा पसीना हो रहा है ये तो शरीर के बाहर हो रहा है। डाइजेस्टिव ग्लैंड्स, ये डाइजेस्टिव कैनाल यानी ट्रैक में, इंटेस्टाइन, माउथ, स्टमक, इनमें वो उनका जो सिक्रीशन है वो रिलीज हो रहा है। मिल्क ग्लैंड ये शरीर से बाहर हो रहा है। तो लेकिन अगर हम वही बात करें endocrine ग्लैंड्स की, तो ये अपना जो सिक्रीशन होता है, उनका सिक्रीशन भी हार्मोन होता है जो वो ब्लड में रिलीज करते हैं। लेकिन एक्सोक्राइन ग्लैंड्स का जो सिक्रीशन है ना, वो या तो मिल्क होगा या तो स्वेट यानी पसीना होगा, जो कि ब्लड में रिलीज नहीं होता है। I hope ये एग्जाम में पूछेगा, कंफर्म है differentiate between exocrine and endocrine glands, और आप इसको आसानी से कर पाएंगे। Hormones, what are hormones, ये खास है, देख लो आप, इसमें पढ़ना क्या है, देखो आप hormones पढ़ लेना है आपको, hormones का कुछ केमिकल प्रॉपर्टीज पढ़ लेनी है, फिर जो डिफरेंट टाइप्स ऑफ ये आपके ग्लैंड्स हैं, जैसे कि हो गया आपका पिट्यूटरी हो गया, आपका एड्रिनल हो गया, इन इनके बारे में पढ़ लेना, इनका ओवर सिक्रीशन और अंडर सिक्रीशन जो सिलेबस में है, ठीक है, उसी के हिसाब से हमने स्लाइड तैयार किया है। आप घबराएं नहीं, बस पढ़ते जाएं। देखिए फर्स्ट hormones, hormones आप किसको बोलोगे? Hormones आर केमिकल मैसेंजर्स, यानी ये क्या होते हैं, केमिकल मैसेंजर्स होते हैं that send signal to the body through blood stream. यानी hormones ऐसे केमिकल मैसेंजर्स हैं जो हमारे शरीर के अंदर endocrine gland से रिलीज होते हैं और ब्लड के थ्रू वो अपने पर्टिकुलर टारगेट ऑर्गन या सेल्स पे असर करते हैं। These are chemical regulators, यानी ये क्या होते हैं, ये केमिकल्स होते हैं। केमिकल्स कौन सिक्रीट करेगा, अपना बॉडी सिक्रीट करता है। These are chemical regulators. Okay, I hope आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। अब कुछ डिफिनीशन अगर कुछ बुक में दिया है उसको देख लेते हैं। Hormone is a secretion of some glandular part of the body which is poured directly into the blood which act as a target organ और सेल ऑफ सेम इंडिविजुअल्स। तो ये सारे पॉइंट्स जो हैं वो हम प्रॉपर्टीज ऑफ हार्मोन में कवर कर लेते हैं। तो यहाँ से हमको हार्मोन क्या है क्लियर हो गया है, यानी ये केमिकल मैसेंजर्स हैं जो endocrine gland से रिलीज होते हैं ब्लड के थ्रू अपने टारगेट ऑर्गन्स सेल्स पे काम करते हैं। Now we are going to talk about the properties of hormone, यानी hormones की प्रॉपर्टी क्या है। First, they are poured directly into the blood stream, ये खास बात, आफ्टर सिक्रीशन, यानी सिक्रीट होने के बाद ये सीधे कहाँ छोड़े जाते हैं, अपने ब्लड स्ट्रीम में, सीधे ब्लड में छोड़े जाएंगे। दूसरा, they act on the target organ, ये खास है, ये कहाँ काम करते हैं, टारगेट ऑर्गन्स, जिसके लिए रिलीज किया है ना इसको। सपोज करो अगर ग्रोथ हार्मोन है तो वो हमारा पूरा बॉडी बढ़ाने में मददगार है। अगर हम एड्रिनल हार्मोन की बात करें तो वो उसका काम है हमारा ब्लड प्रेशर बढ़ाना, हमको हमारे ब्लड में ज़्यादा ग्लूकोज लाना, तो ब्लड प्रेशर के लिए वो हमारे सीधे हार्ट पे काम करेगा। तो अब वो हार्ट के लिए रिलीज हुआ है ना, अगर हार्ट ऑर्गन के लिए, तो वो सिर्फ और सिर्फ हार्ट पे काम करेगा, ये आपके दूसरे ऑर्गन्स पे काम नहीं करेगा। कुल मिला के मिसाइल्स कैसे काम करते हैं, missiles are very target specific. Missiles में जो, आ, उसको टारगेट को सेट कर लिया जाता है, फिर उसको छोड़ देते हैं। अब वो मिसाइल्स जो लेज़र गाइडेड मिसाइल है, नॉर्मल मिसाइल भी है, तो जहाँ टारगेट जा रहा है ना उसको उसके पीछे एकदम लोकेट करके उसको दौड़ा दौड़ा के जिधर भागे उसको वो मार देते हैं। ऐसा ही होता है हार्मोन, जो इसका टारगेट है, जिसके लिए इसको बॉडी ने रिलीज किया है, उसी पे ये जाएगा, उसी पे एक्ट करता है। Okay, it is produce in very small quantity, ये खास है, ये बहुत ही कम मात्रा में हमारे शरीर में पैदा होते हैं। This are produce in small quantity and are not stored in the body, ये स्टोर नहीं होते हैं, ये एक्ट करेंगे फिर निकल गए शरीर से बाहर। Okay, this are not stored in the body. I hope आपको ये समझ में आ गया। आगे हम बात करें देयर एक्सेस, देखो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से this is very important. Their excess यानी अगर ज़्यादा अगर उनका अमाउंट रिलीज हो जाए, सिक्रीट हो जाए शरीर में, ये भी नुकसानदायक है, जिसको आप बोलते हो हाइपोसिक्रीशन और ओवर सिक्रीशन। एक्सेस हो गया तो हाइपर सिक्रीशन हो जाएगा। कौन सा सिक्रीशन? हाइपर। हाइपर का मतलब हायर सिक्रीशन। और अगर उनकी कमी हो गई ना तो आप उनको बोलेंगे हाइपो। हाइपो का मतलब हो गया लो, ठीक है ना, आप इसे ट्रिक याद रखेंगे। हाइपर अगर हमारे शरीर में जितने हार्मोन की ज़रूरत है, जितने अमाउंट की, उससे अगर ज़्यादा रिलीज हो गया तो भी नुकसान करेगा, और उससे अगर कम रिलीज हुआ तो भी नुकसान करेगा, ठीक है। हमारे सिलेबस में जितने hormones हैं चार पांच, उन सब का आपको उनका हाइपर सिक्रीशन से क्या असर हो रहा है और हाइपो सिक्रीशन से क्या असर हो रहा है, ये बोर्ड में क्वेश्चन बार बार पूछता है, जिसको हमने कवर किया है। आगे देखें, अब endocrine, endocrine जो सिस्टम है ना अपना, वो देखिए आप endocrine system अगर hormones की बात करें तो वो किसके सहायता से अपना पूरा काम करता है। पहला सिस्टम हो गया सर्कुलेटरी सिस्टम, दूसरा हो गया आपका नर्वस सिस्टम। अब देखो इन दोनों सिस्टम्स की, यानी when we talk about the endocrine system and the nervous system, तो ऐसा कोई हमारे ब्रेन के पार्ट में पार्ट भाग होगा ना, ब्रेन में कोई ऐसा पार्ट होगा जो इन दोनों का बैलेंस मेंटेन करता होगा, तो दैट इज हाइपोथैलेमस। वो कौन सा हो गया पार्ट आपका? हाइपोथैलेमस। यानी हाइपोथैलेमस वो भाग है ब्रेन का जो क्या करता है, दैट मेंटेन्स होमियोस्टैसिस यानी इक्विलिब्रियम यानी बैलेंस मेंटेन करता है हमारे endocrine system और नर्वस सिस्टम दोनों के अंदर, ठीक है, ताकि इनका जो फंक्शनिंग है वो वेल कोऑर्डिनेटेड हो पाए। ऑल वर्टिब्रेट्स, वर्टिब्रेट्स का मतलब हायर ऑर्गेनिज्म जिनके पास बैकबोन है या बैकबोन लाइक स्ट्रक्चर है, ठीक है, belong to one of the four chemical groups, यानी जितने भी हम हायर ऑर्गेनिज्म हैं जिनके अंदर ये हार्मोन रिलीज हो रहा है उनके अंदर ना hormones इन्हीं किसी चार प्रकार का होता है। देखिए आप, फर्स्ट पेप्टाइड्स एंड प्रोटीन्स, या तो हार्मोन हमारा पेप्टाइड या प्रोटीन होगा, केमिकल ही होता है ना, it can be either peptide और प्रोटीन। एग्जाम्पल इसका हो गया इंसुलिन। क्वेश्चन होगा कि इंसुलिन इज, इंसुलिन कौन सा हार्मोन है, तो आपको बोलना होगा कि इंसुलिन एक प्रोटीन हार्मोन है, पेप्टाइड हार्मोन है। अब एमाइंस की बात करें कि जो कौन से hormones हैं जो एमाइन से डिराइव किए गए हैं, उसमें हो गया आपका एड्रेनलिन हार्मोन। ओके, कौन सा हार्मोन है? एड्रेनालिन इंपॉर्टेंट है, water soluble amines. When you talk about the steroids, steroids में देखो आप एल्डोस्टेरॉन, टेस्टोस्टेरोन और प्रोजेस्टेरॉन, ये सेक्स hormones हैं, ये सारे स्टेरॉइड्स हैं, ठीक है। स्टेरॉइड्स भी हार्मोन ही है, कुछ बहुत खतरनाक चीज़ नहीं है। वो बच्चे सोचते हैं सर स्टेरॉइड्स क्या है, that are also hormones. Okay, hormones है, बॉडी में रिलीज किए जाते हैं। नेक्स्ट इसमें लेकिन जो स्टेरॉइड्स होते हैं they are lipid soluble hormones, fat soluble hormone होते हैं। कौन से सॉल्युबल हार्मोन होते हैं? फैट सॉल्युबल। और वही अगर हम दूसरी बात करें तो they are water soluble hormone, ठीक है। फैटी एसिड्स की अगर हम बात करें तो फैटी एसिड्स के डेरिवेटिव्स कौन कौन से हैं, उसमें हो जाएगा आपका प्रोस्टाग्लैंडिन्स। कौन से hormones? प्रोस्टाग्लैंडिन्स hormones. तो आपको ये याद रख लेना है, शायद वन वर्ड में पूछ ले वो, तो आपको यहाँ से उसको कर लेना होगा। Okay, hormones are other either water soluble और फैट सॉल्युबल। हमने पहले ही देखा था कि या तो वो पानी में घुलने वाले हो सकते हैं या फैट में घुलने वाले हो सकते हैं, ठीक है, समझ में आएगा। प्रोटीन्स भी होते हैं ना वाटर सॉल्युबल, देखो डब्ल्यू बी सी, बस ये याद रखना, यानी विटामिन बी और विटामिन सी ये दो ही हैं जो वाटर सॉल्युबल है। क्वेश्चन पूछता है which of the following vitamin is water soluble, और कौन सा वाटर सॉल्युबल है कौन सा फैट सॉल्युबल है, तो आपको इसके लिए ट्रिक मैंने बताया। देखो डब्ल्यू बी सी याद रखना, डब्ल्यू का मतलब हो गया वाटर, यानी वाटर में जो सॉल्युबल है वो कौन सी है, विटामिन बी है और विटामिन सी, बाकी जितने भी विटामिन हैं दे आर फैट सॉल्युबल, ठीक है। यहाँ देखो peptides hormones are water soluble, जितने भी पेप्टाइड हार्मोन है, पेप्टाइड हार्मोन हमने देखा था इंसुलिन था, वो क्या है, वाटर सॉल्युबल है, वो शॉर्ट चेन होते हैं। और जो स्टेरॉइड्स होते हैं हमने देखा था वो क्या है, फैट सॉल्युबल। तो, तो ये कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट है, आपको याद रखना होता है। देखो क्वेश्चन कभी कभी एग्जामिनर जब क्वेश्चन पेपर सेट कर रहा होता है तो उसको थोड़ा अगर वो स्टैंडर्ड क्वेश्चन जब बना रहा होता है ना तो वो कुछ टफ पॉइंट दे देता है और वही पॉइंट्स देने की कोशिश करता है जो बच्चे मिस आउट करें, ठीक है। तो आप उनको भी याद रखेंगे। Now next will differentiate between the hormonal control and the nervous control, यानी कैसे हम हार्मोन और नर्वस कंट्रोल में अंतर कर सकते हैं। हार्मोनल कंट्रोल्स और नर्वस सिस्टम दोनों हमने देखा था, वो दोनों, अ, बैलेंस वे में काम करते हैं। फर्स्ट देखें hormonal control, it is slow, ये धीरे धीरे काम करता है। धीरे का मतलब जैसे मान लो आपको ग्रोथ हार्मोन की हम बात करें, ठीक है, हार्मोनल कंट्रोल देखें ये स्लोली अफेक्ट करता है, धीरे धीरे ग्रोथ। अब हार्मोन रिलीज हो रहा है शरीर में तो 10 साल 12 साल तक रिलीज हो रहा है, लेकिन नर्वस कंट्रोल कुछ अगर हाथ जला तुरंत हाथ, हाथ हटा लेंगे, this is fast. Next, hormonal control effect is long and short lasting. बोला है कि इसका जो अफेक्ट है ना वो, वो लॉन्ग लास्टिंग भी हो सकता है, शॉर्ट लास्टिंग भी हो सकता है, मतलब धीरे धीरे काफ़ी देर तक भी एक्ट कर सकता है। और छोटे जैसे एड-, हम एड्रेनालिन हार्मोन की बात करें तो वो उसका असर तो शॉर्ट लास्टिंग होता है ना। मान लो अभी आपने कुछ देखा, कुछ ब्लास्ट वगैरह हो गया या कुछ गिर गया तो आप घबरा जाओगे, भागने लगोगे, तो उस वक्त आपको इमरजेंसी हार्मोन एड्रेनालिन हेल्प कर रहा है, ठीक है। तो कुछ देर के बाद आप फिर शांत हो जाओगे, कूल डाउन हो जाओगे। वही अगर हम बात करें ग्रोथ हार्मोन हो तो काफ़ी दिन तक चल रहा होता है। नर्वस सिस्टम बेसिकली बात करें नर्वस कंट्रोल के अंदर इट इज़ शॉर्ट लिव्ड, यानी ये कैसे काम करता है, ये शॉर्ट लिव्ड है, इसका कम समय के लिए असर करता है। इट अफेक्ट्स द ग्रोथ, कौन? hormones. अगर हम बात करें ग्रोथ हार्मोन ये अफेक्ट करता है हमारे बढ़ने को, लेकिन नर्वस कंट्रोल हमारे बॉडी को कंट्रोल और कोऑर्डिनेट करता है, ये हमारे, अ, ग्रोथ को ये किसी भी प्रकार से अफेक्ट नहीं करता है। Hormonal control it can not be modified, यानी आप इसको किसी भी प्रकार से वो मॉडिफाई नहीं करते, कर सकते हो by previous experience, but nervous control can be modified. इसका मतलब क्या है, देखो हार्मोनल, अ, जो हार्मोन का कंट्रोल है वो आप उसमें कुछ भी हिंडर नहीं कर सकते हो, वरना जो लोग छोटे हैं अगर उनके अंदर वो पावर होता कि वो हार्मोन कंट्रोल कर लें तो वो अपने हार्मोन को कंट्रोल करके बड़े हो जाते, लंबे हो जाते, लेकिन उस पर कोई असर चलता ही नहीं है, जोर नहीं चलता है। लेकिन अगर हम बात करें नर्वस सिस्टम पे तो इस पर जोर, जोर चलता है। एग्जाम्पल, आप साइकिलिंग जब सीख रहे हो, देखो धीरे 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 धीरे, ठीक, तो आप उस पर अनुभव गेन कर लेते हो, फिर वो नर्वस कंट्रोल अपना खुद से मेंटेन करने लगता है। तो यहाँ पे हार्मोनल कंट्रोल और नर्वस कंट्रोल में ये कुछ डिफरेंस पॉइंट था। आगे हम बढ़ रहे हैं, अब सबसे खास टाइप्स ऑफ endocrine ग्लैंड्स, इसमें हम जो सबसे फर्स्ट है वो हमारा हो गया सबसे फेवरेट क्वेश्चन adrenal gland, ठीक है। अब आप देखो ध्यान से, आपको ये पढ़ना जरूरी है, इसमें क्या पढ़ना है वो मैं बता रहा हूँ। जितने पॉइंट्स हमने इसमें मेंशन कर दिया है वहीं से पढ़ना है क्योंकि क्वेश्चन वहीं से होगा। सबसे खास उसका ओवर सिक्रीशन, अंडर सिक्रीशन और इसको कौन रेगुलेट कर रहा है और उसके कुछ इंटरनल पार्ट्स के फंक्शन, ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलो डायग्राम में देख लेते हैं। This is adrenal gland. देखो ये किडनी हो गया ना आपका, किडनी, किडनी के देखो ये ऊपर है जो ग्लैंड, यही होता है adrenal gland. पहले तो आप इसका लोकेशन समझ लो, अब इसको हमने ना थोड़ा डिटेल में यहाँ ले लिया है, देखो ये हो गया। अब इसको जब आप कट करोगे वर्टिकल तो इसमें देखो जो इसका बाहर वाला भाग है ना, इसको हम कैप्सूल ही बोलते हैं। क्या बोलेंगे? कैप्सूल, ठीक है ना, आउटर पार्ट को। और इसमें जो इसका बाहर जो कवर हो गया उसको कैप्सूल बोलेंगे। अब कवर के अंदर वाला जो ये वाला भाग है ना, उसको हम बोलेंगे कॉर्टेक्स। क्या बोलेंगे इसको? कॉर्टेक्स। और जो बिल्कुल बीच वाला भाग है आप इसको बोलते हो मेडुला। क्या बोलेंगे इसको? मेडुला। ये आई होप आपको स्ट्रक्चर याद हो गया। जो आउटर सरफेस है उसे आप क्या बोलोगे? कॉर्टेक्स। और जो इनर है ये देखो आपका हो गया कॉर्टेक्स, कॉर्टेक्स। और जो अंदर वाला भाग है इसको क्या बोलोगे आप? मेडुला। सो आई होप ये आपको समझ में आ गया। और ये this are linked by nervous system. ये इसका अभी हमने आपको डायग्राम बताया, डायग्राम से जो क्वेश्चन होगा वो आप तुरंत कर लेंगे कि कॉर्टेक्स क्या है, मेडुला क्या है, इसका लोकेशन क्या है, ये कितना होता है, ये कहाँ होता है, ठीक है। ये बेस इसका क्लियर हो गया। अब एड्रेनलिन मेडुला, यानी जो मेडुला है ना उसका फंक्शन क्या है, वो क्या करता है, इसके बारे में देखेंगे। खास है, देखो चार ही हार्मोन है सिलेबस में, तो इसका पूरा डिटेल जानकारी होना चाहिए आपको, ये आपको याद रखना है। और उसमें भी क्या होना चाहिए वो मैं बता ही रहा हूँ आपको, बस सुनते जाओ याद करते जाओ। Adrenaline medulla, medulla secretes adrenaline hormone. ये कौन सा हार्मोन सिक्रीट करेगा? एड्रेनलिन हार्मोन, जिसको हम बोलते हैं इमरजेंसी हार्मोन। सवाल होगा इमरजेंसी हार्मोन का फंक्शन क्या है और वो कहाँ से रिलीज होता है, तो आप याद रखेंगे adrenaline, adrenal medulla, medulla part से ये रिलीज होता है। अब देखो ये क्या, इसको दूसरा नाम क्या देते हैं? एपिनेफ्राइन। क्या बोलते हैं इसको? हम बोलते हैं इसको एपिनेफ्राइन। एंड नॉर एड्रेनलिन, इसको दूसरा आप क्या बोलते हो? Norepinephrine, which the body dealing with the emergencies, यानी यही hormones हैं जो हमारे शरीर में हमको इमरजेंसी के वक्त काम करते हैं। This hormones are also called, देखो ये इंपॉर्टेंट वर्ड है, इसको थोड़ा याद रखना, कभी कभी एग्जाम में पूछ देता है तो बच्चों को नहीं, पहले से वर्ड क्लियर नहीं होता। बोलते हैं इसको कैटोकोलामाइंस। क्या बोलेंगे इसको? कैटोकोलामाइंस। ये इन hormones को एक साथ बोलते हैं क्या? कैटोकोलामाइंस। ये एड्रेनलिन हार्मोन और नॉन एड्रेनलिन हार्मोन दोनों रिलीज करता है। Okay, these two hormone bring about all those response which are associated with fight और फ्लाइट। यानी अब देखो ये इमरजेंसी हार्मोन इसको हम क्यों बोलते हैं, जैसे मान लो अगर कोई सिचुएशन आपके लाइफ में ऐसा आ गया किसी भी क्षण जब आपको भागना पड़ जाए, एग्जाम्पल ले लो, जैसे मान लो किसी से आपकी लड़ाई ही हो गई, ओके, तो आप पहले तो लड़ोगे उससे, लग रहा तो लड़ोगे तो फाइट हो गया, और अगर लग रहा है कि अब मैं जीत नहीं पाऊंगा तो भागोगे तो फ्लाइट हो गया। अब इन दोनों केस में सपोज करो अगर आप लड़ने लगे तो you need more power, more energy, यानी ग्लूकोज चाहिए, तो ये हार्मोन आपके बॉडी के अंदर ग्लूकोज का अमाउंट बढ़ा देता है। प्लस आपको ज़्यादा ऑक्सीजन चाहिए क्योंकि ब्रीथिंग ज़्यादा तेज़ी से करने लगते हैं, हमारा मसल्स बहुत तेज़ी से काम करने लगता है, तो हमारा ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, यानी ये हार्ट पे भी काम करता है। तो ये डेंजर सिचुएशन में खतरनाक, जब आपके सामने कोई खतरा आ जाए तो उस सिचुएशन में ये फाइट और फ्लाइट दोनों के लिए आपको तैयार करता है। फाइट का मतलब आप लड़ रहे हो, लग रहा है कि अगर आप जीतोगे नहीं हारोगे तो भागोगे भी तो, या मान लो कि अगर कुछ ब्लास्ट हो गया तो अब, अब जाके ब्लास्ट से थोड़ी लड़ोगे तुम कि बम फट रहा है मैं लड़ने जा रहा हूँ, वहाँ तो भागना है ना। तो उन दोनों सिचुएशंस में ये तैयार करता है आपको कौन सा हार्मोन, एड्रेनलिन हार्मोन। अब देखते हैं ये हमारे नर्वस सिस्टम पे असर करता है, ये तो सिंपल सी बात है। अब हम देख लेते हैं कि ये काम कैसे करता है इमरजेंसी के वक्त। ड्यूरिंग इमर-, ड्यूरिंग इमरजेंसी यानी इमरजेंसी के वक्त ये हार्मोन क्या करता है, देखो first it increases our heart beat, यानी हमारा जो हार्ट बीट है ना उसको बढ़ा देता है, ठीक है। It increases our blood supply, यानी जितनी भी हमारी आर्टरीज उनको डायलेट करके जब हार्ट बीट बढ़ गया तो ब्लड सप्लाई ज़्यादा हो जाएगा, तेज हो जाएगा। नेक्स्ट मोर ग्लूकोज, ज़्यादा ग्लूकोज को ये क्या करता है, रिलीज करता है। More glucose is released into the blood by liver to give more energy. तो ये ऐसा काम करके ना देखो आपको बहुत ही हेल्प करता है आपके वर्किंग में। आई होप समझ में आ गया। आगे बढ़े हम। नेक्स्ट एड्रिनल कॉर्टेक्स, यानी जो आप कॉर्टेक्स है उसका फंक्शन देख लो आप। इट सिक्रीट मेनी hormones, यानी ये बहुत सारे hormones को रिलीज करता है। बेस्ट वन इज कॉर्टिसोन, जो बेस्ट वाला है हार्मोन उसको आप क्या बोलते हो, cortisone, which suppresses inflammation. Inflammation का मतलब बेसिकली शरीर में जो सूजन वगैरह होता है ना उसको बोलते हैं। It is categorized into two part, that is glucocorticoids and mineralocorticoids, यानी ये दो भाग में हमारे शरीर में कैटेगराइज किया जाता है, मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स और glucocorticoids. Glucocorticoids basically carbohydrate, proteins और फैट्स को रेगुलेट करता है, और मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स ये मिनरल्स को हमारे शरीर में क्या करता है, उनके मेटाबॉलिज्म को रेगुलेट करता है। चलो देख लेते हैं फर्स्ट, बस इतना आपको डेफिनेशन ही याद, नाम याद रख लो, फंक्शन इसका ऑटोमेटिकली याद हो जाएगा। इट रेगुलेट्स मिनरल मेटाबॉलिज्म, बस इतना ही याद रखना है। मोस्टली कौन से मिनरल्स हो गए, सोडियम एंड पोटेशियम। कौन से मिनरल्स हो गए, sodium and potassium. Okay clear. Next glucocorticoids, ये क्या है देखें, इट रेगुलेट्स कार्बोहाइड्रेट्स, यानी ये कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन्स और फैट्स, इनको ये क्या करते हैं, रेगुलेट करते हैं इनके मेटाबॉलिज्म को। तो आपको एक एक लाइन याद रखना है। ये देखो खुद बोल रहा है ग्लूको, मतलब it is associated with glucose, यानी कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन्स, फैट्स हो गए। मिनरल कॉर्टिकॉइड्स, मिनरल खुद बोल रहा है, यानी कि क्या रेगुलेट करता है, minerals. Now it increases glucose in the blood, ये खास है, it increases glucose in the blood, increase करेगा तभी तो आप जब लड़ाई कर रहे हो या इमरजेंसी सिचुएशन में आपको जब ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत होती है तो ग्लूकोज चाहिए ना। हमारा जो बॉडी है वो एनर्जी ग्लूकोज से प्रिपेयर करता है, ठीक है, तो इंक्रीज कर देता है। इट रेगुलेट्स फैट, यानी हमारे शरीर में जो फैट है ना उसका रेगुलेट करता है। Protein metabolism and salt and water balance in the body, ये आपको इसका फंक्शन ये पूरा है, इसको भी याद रखेंगे आपकी। एड्रिनल कॉर्टेक्स क्या करता है तो देख लो पूरा यहाँ से यहाँ तक, ओके।
It increases glucose in the body, regulates fat, protein metabolism and all. Next we'll go for the C type, यानी एड्रिनल कॉर्टेक्स में मेन तो होता है मिनरल कॉर्टिकॉइड्स, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स, तीसरा जो हो गया आपका सेक्स कॉर्टिकॉइड्स। अब देखो ये हार्मोन मेल्स और फीमेल्स दोनों में रिलीज होता है। Okay, they behave like sex hormone, और ये कैसे बिहेव करते हैं, like a sex hormone. Clear, sex hormone की तरह बिहेव करता है। ये मेल्स फीमेल्स दोनों में पाया जाता है। हाँ, यही जो सेक्स कॉर्टिकॉइड्स हार्मोन है, अगर छोटे बच्चों में ज़्यादा रिलीज हो गया ना, समझ रहे हैं आप, ज़्यादा रिलीज होने लगा अगर, so it results in premature sexual maturity, यानी उस वक्त बच्चे ना थोड़ा सेक्सुअली प्री मैच्योर हो जाते हैं, तो ये किसका देन है, सेक्स कॉर्टिकॉइड्स। तो ये इंपॉर्टेंट, देखो इन hormones का रिलीज होना आपके बॉडी में कितना बड़ा चेंज ला रहा है, इससे एहसास करो। मिनरल्स को रेगुलेट कर रहा है, फैट, ग्लूकोज, यहाँ तक कि हमारे जो सेक्सुअल कैरेक्टर्स हैं ना, इनको भी रेगुलेट कर रहा है ये। ज़्यादा सिक्रीशन, कम सिक्रीशन, इसका बहुत बुरा असर होता है। Okay, next, deficiency in the adrenal cortex results in Addison disease. ये खास है, देखो एग्जाम का फेवरेट क्वेश्चन है कि एडिसन डिसीज क्या बताओ। अगर कमी हो गई कॉर्टेक्स हार्मोन की तो ये बीमारी हो जाता है। और इसमें होता क्या है, ये डिफिशियंसी ऑफ एड्रिनल कॉर्टेक्स के hormones के कमी से होता है। इसमें होता क्या है, लॉस ऑफ एनर्जी, स्किन का पिगमेंटेशन, पिगमेंटेशन मतलब काला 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 होना, वजन में कमी हो जाएगी, आदमी नौसिया इनसेंसिटिव होने लगता है, हाइपोग्लाइसीमिया मतलब उसके अंदर ग्लूकोज का अमाउंट ज़्यादा हो जाएगा, increase sensitivity toward the infection, उसके शरीर में इन्फेक्शन होने लगता है। सवाल है कि एडिसन, एडिसन्स डिसीज़ क्या है, तो आप बोलेंगे कि एडिसन डिसीज़ वो डिसीज़ है जो एड्रिनल कॉर्टेक्स के जो हार्मोन है उनकी कमी से होता है और उसमें जो सिम्टम है वो नीचे लिखे हुए हैं, आपको इनको याद कर लेना होगा। ओके, नेक्स्ट, एक्सेस ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स, यानी अगर मान लो शरीर के अंदर ज़्यादा ये रिलीज हो गया एक लिमिट से ज़्यादा, then it leads in Cushing syndrome. इसके अंदर फिर उस, उस इंसान को क्या हो जाएगा, ये कुशिंग सिंड्रोम। ये क्या करता है, which redistributes the body fat, यानी हमारे पूरे बॉडी फैट पे ये असर करता है, आदमी को बहुत मोटा कर देगा, ओबेसिटी, मोटा हो जाएगा, हाइपरग्लाइसीमिया यानी उसके अंदर ज़्यादा ग्लूकोज रिलीज हो जाएगा तो उसको शुगर हो जाएगा, ठीक है। ऑस्टियोपोरोसिस, ऑस्टियोपोरोसिस का मतलब हमारी हड्डियों का कमज़ोर होना, उसको क्या बोलते हैं आप, ऑस्टियोपोरोसिस, कैल्शियम उसमें से खींच जाएगा बाहर, वीकनेस कमजोरी हो जाएगा, salt and water retention etcetera. यानी ये सारा प्रॉब्लम कब होगा, कुशिंग सिंड्रोम में, जब ज़्यादा ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स रिलीज हो गए तो, और अगर कम हुआ तो एडिसन, ज़्यादा हो गया तो कुशिंग सिंड्रोम, आपको याद रखना होगा। Next, overgrowth of this adrenal cortex, अगर ये बहुत बड़ा बढ़ गया, ठीक है, तो इस केस में देखो आपने देखा होगा इन मैच्योर वुमेन्स, अगर मान लो रिलीज हो गया है ज़्यादा, ये किसके अंदर, वुमेन्स के अंदर, ठीक ना, मैच्योर वुमेन्स के अंदर अगर रिलीज हो गया, it leads to growth of certain male character, तो उनके अंदर ना मेल कैरेक्टर आ जाता है, जैसे उनका दाढ़ी, बियर्ड बाहर निकलना, मुस्टैच वगैरह, और डीप वॉइस होना, जैसे हम बोल रहे हैं अभी फटे बांस की तरह, तो ऐसे आवाज़ होना, ये नॉर्मली औरतों में होने लगता है, तो ये over growth of adrenal cortex इसकी वजह से होगा। Okay, this condition is known as adrenal virilism. इसको क्या बोलते हो आप? एड्रिनल विरिलिज्म। ये आप याद रखेंगे एग्जाम में, कंफर्म क्वेश्चन। देखो ये जो ये स्लाइड है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एडिसन डिसीज, कशिंग सिंड्रोम और एड्रिनल विरिलिज्म, ये तीनों में से क्वेश्चन जरूर होगा किसी न किसी फॉर्म में, तो आप इसको जरूर याद रखें। जनरली ये होता है कि किस हार्मोन से की कमी से हो रहा है, उसका सिम्टम आपको याद रखना होता है। अब देखो ये तो मेल्स फीमेल्स में हो गया कि उनके दाढ़ी मूछ आ जाएंगे, ठीक है ना, लेकिन मेल्स में क्या हो रहा है, in mature males it leads to the development of some female character like enlargement of breast, यानी उनके ब्रेस्ट जो है ना वो बड़े हो जाते हैं, किसमें? मेल्स में। Pancreas, it is the large gland located between the spleen and small intestine. ये देख लो आप, आपको हमने यहाँ पे डायग्राम बना दिया, इसमें आप देख लें, ठीक, ये जो डायग्राम है देख लो, पैंक्रियास हो गया। नेक्स्ट, इसका लोकेशन क्या हो गया? Basic concept, located between spleen and small intestine, इन दोनों के बीच में होता है ये। इट प्रोड्यूस डाइजेस्टिव एंजाइम, ये खास है लो, ये डाइजेस्टिव एंजाइम भी रिलीज कर रहा है और हार्मोन भी, यानी ये डाइजेस्टिव एंजाइम का मतलब हो गया ये एक्सोक्राइन ग्लैंड हो गया। कौन सा ग्लैंड हो गया? एक्सोक्राइन। और hormones का मतलब ये एंडोक्राइन भी हो गया, यानी भैया ये एक्सो भी है और इंडो भी है। सवाल बन सकता है एग्जाम में, which of the following gland is exocrine as well as endocrine, तो आप क्या बोलोगे? पैंक्रियास। अब क्वेश्चन होगा कि ये क्यों ऐसा कर रहा है? देखो ये कुछ hormones रिलीज करता है, जैसे इंसुलिन वगैरह हो गया, और ये जो है आ, क्या बोलते हैं कि जो इंटेस्टाइन में ना ये हमारे फूड को पचने में भी मदद करता है, सिक्रीट करता है डाइजेस्टिव जूस। तो एक्सो और इंडो दोनों की तरह काम कर रहा है। अब कैसे एक्सो की तरह हो रहा है? एक्सो का मतलब देखो ये क्या डायरेक्टली ब्लड में रिलीज कर रहा है? नहीं, ये तो इंटेस्टाइन में रिलीज कर रहा है, तो ये एक्सो हो गया। और इंडो का मतलब जो इंसुलिन हार्मोन है उसको भी सीधे ब्लड में छोड़ रहा है, तो ये तो दोनों की तरह काम कर रहा है, एक्सो एज वेल एज इंडो। आगे बढ़ते हैं, देखो कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए आपका। As a duct gland it secretes, as a duct gland it secretes, it, its secretion is pancreatic juice is secreted into the duodenum. देख लो हमने बताया था for digestion. And ductless gland में ये किसका सिक्रीट कर रहा है? Secretion of hormones that is islet of Langerhans. अब इसलेट ऑफ लैंगरहैंस में देखें बहुत सारे hormones आते हैं, जैसे इंसुलिन हो गया आपका, देखो यहाँ पे insulin, glucagon and somatostatin hormone. अब ये देखो इंसुलिन जो रिलीज होता है ना वो बीटा सेल से होगा, याद रखना इंसुलिन किससे रिलीज होता है? बीटा सेल से, ग्लूकागोन अल्फा सेल से, और अगर वही बात करें सोमाटोस्टैटिन ये रिलीज होता है डेल्टा सेल से। तो यहाँ से देख लो ये क्वेश्चन इन्हीं में से पूछता है ना, तुम लोगों को लगता है बहुत डीप, बहुत डीप में सर घुस गया था, मुझको तो कुछ समझ में नहीं आ रहा था, इसलिए हमने इस फॉर्मेट में लिखा है ताकि आप इन्हीं को पॉइंट्स को याद रखें और क्वेश्चन आपका होगा। Now will go for the first insulin. किस पे जा रहे हैं हम? इंसुलिन। इंसुलिन देखो मैं बता रहा हूँ इसका काम बेसिकली आपने देखा होगा इंसुलिन का इंजेक्शन आता है, जो आपके दादा दादी या किसी को आपके घर में शुगर लगा हो, शुगर हो जाता है ना, तो उनको छोटा छोटा इंजेक्शन आता है, उसमें नीडल छोटा सा होगा, वो जो आप स्किन में चमड़े वगैरह में कहीं लगा लेते हैं वो लोग, वो इंसुलिन ही होता है। इंसुलिन का काम क्या है, हमारे ब्लड में, हमारे ब्लड में जितना ग्लूकोज है ज़्यादा है ना, उसको ये तुरंत लिवर में ले जाके क्या स्टोर कर देता है, ग्लाइकोजन के फॉर्म में कन्वर्ट करके जो शुगर है उसका अमाउंट कम करके इसको हमारे शरीर में स्टोर कर देता है। कुल मिला के एक शब्द में हमारे खून के अंदर से ग्लूकोज की मात्रा कम कर देता है। डन, समझ में आ गया। अब इंसुलिन की कमी हो जाती है तभी तो हमारे शरीर में ग्लू-, जो ग्लूकोज का अमाउंट बढ़ जाता है, तो हम बोलते हैं कि इनको शुगर हो गया है। क्यों? क्योंकि उनके ब्लड में शुगर का अमाउंट ज़्यादा हो जाता है। चलिए आगे बढ़ रहे हैं। It checks the rise in the sugar, यानी हमारा जो शरीर है उसमें अगर शुगर का अमाउंट बढ़ गया उसको रोकता है बाय इंक्रीजिंग, क्या इंक्रीज करता है, by increasing the glucose utilization by the body. यानी ये हम न, अगर नॉर्मल सिचुएशन है ना तो हमारा जो ग्लूकोज का यूटिलाइजेशन है उसको ये इंक्रीज कर देता है। It reduce by reducing blood sugar level and depositing extra glucose of the body as a glycogen, ये याद रखना। यानी ये क्या करता है ना, जो हमारा शरीर का एक्स्ट्रा शुगर है उसको ग्लाइकोजन में कन्वर्ट कर देता है, कहाँ, लीवर्स में, और बाकी जो मसल्स और स्किन्स के नीचे उनको ये स्टोर कर देता है। तो आपको आई होप काम समझ में आ गया। इसका काम है सिर्फ इतना, हमारे जो ब्लड में जो एक्स्ट्रा शुगर है ना उसको रोकना, उसका अमाउंट कम करना और शुगर को ग्लाइकोजन के फॉर्म में कन्वर्ट करके स्टोर कर लेना। डायबिटीज मेलाइटस और हाइपरग्लाइसीमिया, अगर इंसुलिन कम बन रहा है तो आप खुद सोच लो आपके शरीर में इसका काम ग्लूकोज को कम करना है, तो ग्लूकोज कम नहीं होगा तो शुगर हो जाएगा, और क्या है। Person has high concentration of sugar level, यानी हमारे शरीर में जो शुगर है उस वो जो इंसान है ना जिसके अंदर कमी हो गया इंसुलिन का, उसके ब्लड में ज़्यादा शुगर होगा। अब वो क्या करेगा, he will excrete large sugar in the urea. और जो, जो यूरिन करते हैं, पेशाब करते हैं ना, उसमें ज़्यादा ग्लूकोज शुगर जाता है, इसलिए जहाँ वो यूरिनेट कर देते हैं ना वहाँ देखोगे तो चींटियाँ लगने लगती हैं, चींटियाँ, इससे कंफर्म हो जाता है ना कि इनको शुगर है। He feels thirsty due to too much urination. अब वो बार बार पेशाब करने जाएंगे तो बार बार पानी भी पीना स्टार्ट करेंगे, उनका बहुत तेज़ी से वजन घटेगा। Okay, there will be huge weight loss and becomes weaker day by day. और ये जिनको ये हाइपोग्लाइसीमिया हो गया है, यानी जिनको ये शुगर डायबिटीज़ मेलाइटस हो गया है, वो कमज़ोर हो जाते हैं डे बाय डे। अगला शुगर जो है वो देखो क्या है, डायबिटीज़ इंसिपिडस। दो प्रकार का होता है, एक मेलाइटस और एक insipidus. It is polyuria, polyuria और पॉलीडेल्फिया। इसमें बहुत ज़्यादा यूरिनेशन होता है, ठीक है, प्यास बहुत ज़्यादा लगता है और आदमी कमज़ोर हो जाता है। तो I hope दोनों में आपने डिफरेंस क्लियर कर लिया। इसमें कौन सा हार्मोन इसके लिए इंपॉर्टेंट होता है, वैसोप्रेसिन और एडीएच, एंटी ड्यूरेटिक हार्मोन, ठीक है ना।
क्लियर? इसमें यूरिनेशन काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। नेक्स्ट, हाइपर सिक्रीशन। अगर ये मान लो इंसुलिन बहुत ज़्यादा हो गया ब्लड में तो क्या होगा? बहुत ज़्यादा हो गया ना, तो देखो इंसुलिन का काम है, इंसुलिन ब्लड में क्या करता है, शुगर को कम कर देता है। कम था तो शुगर ज़्यादा हो गया, जब ज़्यादा हो जाएगा तो पूरा जो हमारे ब्लड के अंदर शुगर है उसको तो हटा ही देगा वो, तो हमारे ब्लड बिना शुगर के कर देगा। यानी इस सिचुएशन में शुगर, शुगर या जो ग्लूकोज है वो हमको एनर्जी प्रोवाइड कर रहा है, तो ऐसे सिचुएशन में ना जब हमारे ब्लड से पूरा ग्लूकोज ही बाहर निकल जाए तो आदमी मर जाएगा, उसका जो ब्रेन है वो काम करना बंद कर देगा, जिसको हम बोलते हैं कि वो कोमा में चला गया। समझ में आएगा? तो ग्लूकोज का इंपॉर्टेंस यही होता है कि हमारे हर एक सेल को एनर्जी देता है। अब ग्लूकोज ही नहीं रहा तो हमारे सेल के पास एनर्जी नहीं जा रहा है, तो उस सिचुएशन में लोग मर जाते हैं। देखो विदेशों में जो पेशेंट होते हैं ना, जिनको अनबियरेबल पेन होता है, बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, और ये डॉक्टर ने भी देख लिया कि हाँ अब इसकी जो बीमारी है ना वो इलाज नहीं हो सकती है, वो लाइलाज है, इसको दर्द बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो वो वहाँ पे फॉर्म भरेगा कोर्ट से कि अब मैं ज़िंदा नहीं रहना चाह रहा हूँ, मैं ज़िंदा वाप-, मैं ज़िंदा मतलब मैं नॉर्मल हो नहीं सकता हूँ, मैं बह-, बहुत ज़्यादा मुझको दर्द हो रहा है तो मुझको मरना है। तो वहाँ के जो कोर्ट है ना वो उसको स्वीट डेथ का फरमान जारी करती है। और उस स्वीट डेथ में होता क्या है ना कि यही इंसुलिन उनको चढ़ाया जाता है। इंसुलिन क्या होगा, चढ़ा देंगे उनके आर्टरीज में खूब ज़्यादा, जब इंसुलिन चढ़ा देते हैं तो जितना भी उनके अंदर शुगर होता है ना वो ख़त्म कर देता है इंसुलिन, तो धीरे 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 वो मर जाते हैं और इसी को हम बोलते हैं स्वीट डेथ। क्या बोलेंगे इसको? Sweet death. क्लियर हो गया कॉन्सेप्ट स्वीट डेथ का? और वो धीरे धीरे मरते हैं, इससे दर्द नहीं होता है। बेसिकली अगर देख लो यहाँ पे देखो हाइपर सिक्रीशन से ना कोमा में लोग चले जाएंगे। It results in lower sugar, sugar blood and may lead to brain to state of coma. कहाँ चले जाएंगे? कोमा में चले जाएंगे। इंसुलिन शॉक क्या है? देखो इंसुलिन शॉक, जैसे देखो आपने देखा होगा जो जिनको शुगर हुआ है वो छोटा सा इंजेक्शन लगाते हैं, मतलब नीडल छोटा होता है ताकि बस वो स्किन में ही रह जाए, अंदर न जाए। अगर मान लो किसी कारण से उन्होंने अगर ज़्यादा इंसुलिन ले लिया तो उसको हम बोलते हैं इंसुलिन शॉक। ठीक है, when the dose of insulin is given to the patient is more, overdose दे दिया, वो बेहोश हो जाएगा, आप इसको क्या बोलते हैं? इंसुलिन शॉक। या अगर किसी कारण से शरीर में इंसुलिन की कमी भी हो गई ना बहुत ज़्यादा, तो भी इंसुलिन शॉक आ जाएगा, वो बेहोश हो जाएगा आदमी। क्लियर? आई होप इंसुलिन आपको क्लियर है। अब अगले हार्मोन पे आ रहे हैं जिसका नाम है ग्लूकागोन। अब देख लो भैया, इंसुलिन का ठीक उल्टा है ग्लूकागोन। इंसुलिन ने ब्लड लेवल में ग्लूकोज कम किया, ग्लूकागोन जो ग्लाइकोजन स्टोर था ना वहां से अब उसको ब्लड में ले आके जो ग्लूकोज का मात्रा है वो बढ़ाएगा। समझ में आ गया? चलो देखो, it stimulates the break, breakdown of the glycogen in the liver to glucose, यानी लीवर में जो ग्लाइकोजन है उसको तोड़ के किसमें बदलेगा, ग्लूकोज में, और जो ब्लड लेवल है, सॉरी जो, अ, ब्लड है उसमें शुगर लेवल इंक्रीज कर देगा। आई होप ये समझ में आ गया। नाउ सोमैटोस्टैटिन, ये क्या, इसका फंक्शन क्या है? It inhibits the secretion of insulin and glucagon, ये दोनों का सिक्रीशन ही क्या करता है, रोक देता है। तो ये आपके लिए तीनों hormones इंपॉर्टेंट हो गए। यानी अगर पूछा जाए कि कौन सा हार्मोन है जो इंसुलिन और ग्लूकागोन दोनों का सिक्रीशन रोक रहा है, तो स्टोमेटो, सोमैटोस्टैटिन है। फंक्शन पूछेगा what is the function of somatostatin, it inhibits the secretion of insulin and glucose. Clear? में देखो थोड़ा ये गर्दन पे देख रहे हैं, ये दो, ये तितलियों की तरह स्ट्रक्चर है, एक तितली इधर है, बीच में थोड़ा ये ज्वाइंट है, ये बटरफ्लाई लाइक स्ट्रक्चर इधर भी है, ठीक है। इसके कमी से देखो घेंगा होता है, मैं बता रहा हूँ, आप देखोगे ना जिसको ये थायराइड हो गया ना, ये आयोडीन की कमी से होता है, ठीक। तो उनका गर्दन में ये भाग बढ़ जाएगा, जब वो नमक आयोडाइज खाने लगेंगे ना टाटा वाला, तो ये फिर छोटा हो जाता है, बढ़ता रहता है, छोटा होता है। जब कमी हो जाएगा तो बढ़ जाएगा, जब पर्याप्त मात्रा में आयोडीन वो खा लेंगे तो छोटा हो जाएगा। अच्छा है, देखो thyroid, it is a bilobed, bilobe का मतलब देखो एक इधर हो गया ना लोब, एक इधर हो गया, इसलिए बोलते हैं bilobe. It is a bilobed, देखिए आप, bilobe butterfly shape structure situated in front of larynx. Larynx किसे बोलेंगे? जहां विंड पाइप और माउथ पाइप दोनों मिलता है ना, खाली जगह होता है, उसको बोलते हैं larynx. Trachea in the neck, trachea wind pipe को बोलते हैं। जैसे यहाँ से जो लंग्स की तरफ जो बढ़ रहा है ना पाइप, उसको बोलेंगे ट्रैकिया और नेक, यानी उसी के ऊपर होता है, आपको लोकेशन याद हो गया। Basically two lobes are joined by isthmus. अब देखो इन दोनों जो लोब हो गया ना, ये लोब इधर वाला हो गया, देखो इधर नीचे इस साइड एक लोब ये हो गया और दूसरा लोब ये, इन दोनों को कौन जोड़ता है? इस्थमस जोड़ेगा। ये तो कॉमन सेंस की बात होगी। आगे बढ़ रहे हैं। It secretes hormone thyroxine T four, ये खास है, यही इम्यूनिटी भी प्रोवाइड करता है, T four and T three, यानी कैल्सिटोनिन एंड ट्राइयोडोथायरोक्सिन, ये इतने hormones के रिलीज करता है, टी थ्री और टी फोर, ठीक है। इट रेगुलेट्स और increases the rate of metabolism, यानी ये क्या करता है, हमारा रेट ऑफ मेटाबॉलिज्म को ये रेगुलेट करता है। Lowers the blood calcium level in some condition, और कभी-कभी हमारे ब्लड में जो कैल्शियम लेवल है ना उसको बढ़ाता है, घटाता है। Thyroxine regulates the basal metabolism, ये इंपॉर्टेंट फंक्शन हो गया किसका, Thyroxin हार्मोन का। आपको फंक्शन पूछेगा यही लिखना। It regulates the basal metabolism, that is the rate of cellular oxidation and heat production. Clear, ये इसका फंक्शन हो गया। It also influences the general growth of a body, याद रखना है ग्रोथ को ये प्रभावित करता है। ऑसिफिकेशन, ऑसिफिकेशन का मतलब जो हड्डियां हैं ना उसमें कैल्शियम का जमना और बाहर निकलना, कितना आपकी हड्डी मजबूत हो रही है ऑसिफिकेशन के through. Of bones, body temperature regulate करता है, ये क्या रेगुलेट करेगा, body temperature and mental development. तो ये थायराइड का है, ये बहुत ही खास है, आपको ये याद रखना होगा इसका फंक्शन, ठीक है। Thyroxin क्या करता है, It regulates basal metabolism, cellular oxidation and heat production. It also influences the general growth, ossification of the bones, body temperature and maintains the mental development. अगर इसकी कमी हो जाए तो आदमी मेंटली थोड़ा कम होता है, ठीक है, तो ये याद रखेंगे। देखिए आप, तो आई होप आपको ये क्लियर हो गया। अंडर सिक्रीशन, यानी अगर इसकी कमी हो जाए हार्मोन की तो क्या होगा, देखो it leads to the secretion, under secretion of the thyroxine leads to simple goitre, घेंगा हो गया, ये देख लो दादी जी को हो गया, देखो देख रहा है गर्दन फूल गया इतना बड़ा। अगला है सेकंड क्रिटिन, क्रिटिनिज्म और तीसरा है माइक्सोडर्मा। ये तीन आपको याद रखना है कि ये कमी से हो रहा है, किसके हो रहा है, इसके कमी से, यानी सिक्रीशन से, याद रखना कमी से हो रहा है, ठीक है। First simple goitre due to lack of iodine, यानी ये किसकी वजह से होता है, आयोडीन। ये देख, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आयोडीन, ये हर परीक्षा में पूछा जाता है, कोई क्वेश्चन पेपर होता है ना, आप उठा के देखना, उसमें हर जगह आता है। इन डाइट, और इसमें क्या होता है, इसमें जो गर्दन है ये फूल जाएगा, इसको आप क्या बोलते हो, गोइटर बोलेंगे। एंड इट इज प्रिवेंटेड, अगर आपको इसको प्रिवेंट करना है, मैंने बोला ना ये बड़ा हो जाता है, तो जब ये लोग आयोडाइज नमक खा लेते हैं ना तो फिर छोटा हो जाता है, by using the iodise salt. Next cretinism, अगला है cretinism, deficiency of thyroxine at the birth, ये कोई खास बात, ये याद रखना, जब बच्चा पैदा हुआ है उस वक्त अगर आयोडीन की कमी हो गई तो उसको होगा क्या, cretinism. It leads to the poor growth, यानी उस वक्त बच्चा पुअर ग्रोथ का मतलब उसका शरीर का विकास नहीं होगा। और उस केस में ना उसको देखो ड्वार्फ, ड्वार्फिज्म का मतलब समझो, बौना बोलते हैं, बौना बोलते हैं ना, जिसमें लोग छोटे छोटे होते हैं, वो बौना हो जाएगा। ओके, एंड मेंटल रिटार्ड, और दिमाग से भी हल्का हो जाएगा, एबनॉर्मल बिहेवियर करेगा, ठीक है, क्रिटिनिज्म में। आई होप आपको ये समझ में आ गया कि उसका शरीर भी विकास नहीं करेगा और उसका दिमाग भी विकास नहीं करेगा, ये हो गया क्रिटिनिज्म, बौना हो जाएंगे, ड्वार्फ हो जाएंगे। अ-, अगला देख लो, अगला जो लास्ट है इसका जो असर वो कौन सा है, myxoedema, deficiency of thyroid in later life. हाँ लो, ये जो बच्चा पैदा हुआ था तब, और ये बाद में अगर जीवन में कमी हो गई, मतलब मान लो अठारह अठारह के बाद की अगर शरीर में आयोडीन की कमी है, तब क्या होगा, it leads to the myxoedema when, when metabolic rate decreases, यानी हमारे शरीर का मेटाबॉलिक रेट घट जाएगा, पर्सन बिकम स्लगिश, स्लगिश मतलब आलसी हो जाता है और मतलब उसके जुबान बान लड़खड़ाने लगता है बोलने में। स्वेलिंग ऑफ द फेस, चेहरा उसका फूल जाएगा, सूज जाएगा, देख लो यहाँ पे लिख रहा है swelling of the face, swelling of the face हो गया। उसका जो जुबान है स्लगिश का मतलब वो बोलेगा ना तो वो तुतला बोलेगा, ठीक है ना। Hand occurs, hands and hands occur, यानी पूरे जो फेस है उसका भी स्वेलिंग हो जाएगा और हाथ होथ सब फूल जाएगा। स्किन बिकम रफ, जो स्किन है ना उसका वो खुरदरा हो जाएगा, जैसे खुरदरा समझ रहे हैं ना आप, रफ हम लोग का स्मूथ है उसका खुरदरा हो जाएगा। And hair is lost from the scalp of from the scalp and eyebrow, यानी जितना जो बाल है ना यहाँ से भी उस, अ, खोपड़ी से भी बाल गिरने लगेगा, आईब्रो वगैरह सब साफ हो जाएगा, पूरा स्किन रफ हो जाता है, ठीक है। और वो बहुत मेटाबॉलिकली एक्टिव होगा पर्सन, बोलने में उसको दिक्कत होगा, उसका जो जुबान है वो लड़खड़ाएगा और चेहरा बहुत बड़ा बड़ा हो जाएगा, मतलब अजीब टाइप का लगता है वो। इसको हम क्या बोलते हैं, मिक्सोडर्मा। तो under secretion of the hormone, तीनों hormones इनके, इनकी वजह से जो कमियां हैं और जो अफ-, असर पड़ रहा है, I hope सबको क्लियर हो गया। आगे बढ़ रहे हैं हम, ओवर सिक्रीशन। इसका देखो ओवर सिक्रीशन, सारे hormones का अंडर सिक्रीशन और ओवर सिक्रीशन आपको याद ही रखना है। Excess of thyroxine secretion may also cause a cause of goitre, it is called exophthalmic goitre. यानी कौन सा गोइटर है, इसको ज़्यादा हो गया तो एक्सोप्थैल्मिक गोइटर हो जाएगा। इसमें पर्सन का मेटाबॉलिक रेट हाई हो जाता है, हार्ट बीट हाई हो जाएगा, देख लो, आई प्रोट्यूड, उसका आंख बाहर निकल जाएगा, लगेगा बल्जिंग आउट हो गया, एंड है स्वेलन नेक। ये बहुत खतरनाक लगता है आदमी, ठीक है, लगता है कब्र वब्र से आ रहा है, कुछ अजीब टाइप का लगता है। इसको हम क्या बोलते हैं, exophthalmic goitre. It is cause because of the over secretion of thyroxine. So आपको ये अंडर सिक्रीशन ओवर सिक्रीशन याद रहना चाहिए। अब आ रहे हैं नेक्स्ट पे, वो आपका है कौन सा, pituitary gland. Next gland pituitary. अब देखो pituitary ग्लैंड्स, इसी को हम master gland भी बोलते हैं, ठीक ना। master gland बोलते हैं क्यों? क्योंकि देखो भैया ये इसका जो एंटीरियर पिट्यूटरी है ना, आगे और पीछे दो पार्ट होता है इसका और बीच वाला, तो इसका जो एंटीरियर पिट्यूटरी है उसी, उसी को हम master gland बोलते हैं, क्योंकि ये डायरेक्टली इनडायरेक्टली पूरे जो endocrine ग्लैंड्स है ना उन पे ये कंट्रोल और कोऑर्डिनेट करता है और हमारे बॉडी पार्ट्स पे भी कंट्रोल और कोऑर्डिनेट करता है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, master gland. ओके, देखें hypothalamus, the portion of the brain that regulates the internal. हाँ देख लो जो हाइपोथैलेमस है उसका यहाँ फंक्शन हमने लिख दिया है ताकि ये खास आपको समझ में आ जाए। यानी हाइपोथैलेमस का क्या फंक्शन है, it regulates internal environment, controls heart beat, body temperature, water balance, यानी ये सारा चीज़ हमारा रेगुलेट कर रहा है ये water balance, and also the glandular secretion of the pituitary gland. बस इसी वर्ड के लिए हमने इसको लिखा था कि जो आपका जो, अ, pituitary gland है उसको कौन रेगुलेट करेगा, तो वो है हाइपोथैलेमस। हाइपोथैलेमस आपके इंटरनल इन्वायरमेंट को पूरा वो कंट्रोल करता है, जैसे हार्ट बीट हो गया, बॉडी टेम्परेचर हो गया, वाटर बैलेंस हो गया, इनको भी ये कंट्रोल करता है। तो ये pituitary gland अंडर जो हमारा है उसको भी ये कंट्रोल करता है। आपको ये याद होना चाहिए कि pituitary gland को कौन कंट्रोल करता है, हाइपोथैलेमस। और जो pituitary gland है इसको master gland बोलते हैं क्योंकि ये बाकी ग्लैंड्स और ऑर्गन्स को कंट्रोल करता है। क्लियर? अब ये pituitary gland कहाँ है? It is, it lies just below the hypothalamus. यहाँ लोकेशन पूछता है एग्जाम में इसका। It lies just below the hypothalamus and is divided into three part, posterior pituitary, anterior pituitary and intermediate region. यानी ये तीन भाग में इसको हम डिवाइड करते हैं। ये जो हो गया, ठीक, ये आगे का भाग हो गया, ये बीच का भाग हो गया और ये पीछे का भाग हो गया। इसके ऊपर क्या होगा, यहाँ पे हाइपोथैलेमस। देखिए, it is called master gland because anterior pituitary produces hormone that directly indirectly affects body part and endocrine glands of the body. यानी ये उन hormones को रिलीज करता है जो हमारे बॉडी पार्ट्स को भी और बाकी hormones को भी क्या करते हैं, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली उन पर असर करते हैं, उनको अफेक्ट करते हैं। इसलिए इसको क्या बोलते हैं हम, master gland. आई होप ये समझ में आ गया है। Next, hormones from the anterior pituitary, यानी जो एंटीरियर पिट्यूटरी है उससे जो hormones निकल रहे हैं उनका फंक्शन क्या है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और खास है। इसमें पहला जो देख लो आपका है ग्रोथ हार्मोन। अब देख लो ग्रोथ हार्मोन, ये इसका काम है टू प्रमोट ग्रोथ। अब देखो एंटीरियर पिट्यूटरी हम पढ़ रहे हैं, ठीक है ना, यानी जो पिट्यूटरी का अगला भाग है उनसे ये हार्मोन रिलीज हो रहा है इस वाले भाग से। तो ये क्या करता है, ग्रोथ हार्मोन इसमें पहला है, ये हमारे शरीर के अंदर ग्रोथ को रेगुलेट करता है। It promote the growth and development of all tissues, सारे जितने भी टिश्यू है ना उनको। इट ऑल्सो कॉल्ड सोमैटोट्रॉपिज्म, इसको हम क्या बोलते हैं, it is also called somatotropism, ठीक है। it's defeciecy, हाँ खास है, it's defeciecy result in dwarfism. अभी मैंने ये वर्ड बताया था आपको, ड्वार्फिज्म का मतलब अगर ग्रोथ हार्मोन की कमी हो गई तो आदमी बहुत छोटा हो जाता है, जिसको बोलते हैं बौना, और उसका जो ओवर सिक्रीशन है ना, this leads to gigantism. ये देख लो, जाइजेंटिज्म का मतलब कुछ क्लास में बच्चे होंगे कम ही एज के हैं लेकिन वो बहुत बड़े हो जाते हैं, ये जाइजेंटिज्म है। उनके अंदर ओवर ग्रोथ यानी जो ग्रोथ हार्मोन है वो ज़्यादा सक्रिय हो गया ना, बहुत बड़े हो जाते हैं, उनकी हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं, उनको भी प्रॉब्लम होता है। तो कम सिक्रीशन ज़्यादा सिक्रीशन दोनों हम आपको बता दिए, ठीक है। ओवर ग्रोथ ऑफ जॉस, इसमें जो जॉ का जबड़ा होता है ना वो बहुत बड़ा बड़ा हो जाता है, हाथ और पैर की जो हड्डियाँ हैं ना वो भी बहुत बड़ी हो जाती हैं एक्सेस सिक्रीशन में। किसका, ग्रोथ हार्मोन। दूसरा जो हार्मोन है इसकी हम बात करें, नेक्स्ट इज thyroid हार्मोन. अगला देख लो आप कौन सा है, thyroid stimulating hormone TSH। ये फुल फॉर्म पूछेगा इसका, व्हाट इज टीएसएच, इसका फुल फॉर्म लिखिए, you will have to write thyroid stimulating hormone. It activates thyroid to secrete thyroxine. हाँ, Thyroxin हार्मोन जो अभी हमने देखा उस, इससे पहले, उसको स्टिमुलेट कौन करता है, एंटीरियर पिट्यूटरी। इसीलिए तो इसको master gland बोलते हैं, क्योंकि बाकी hormones पे भी असर कर रही है। अगला देखें थर्ड, गोनाड स्टिमुलेटिंग हार्मोन। अब देखो इसको बोलेंगे आप क्या, गोनाडोट्रॉपिक hormones. अब इसमें देखें it regulates activities of testis and ovaries, यानी हमारे मेल और फीमेल्स में जो टेस्टिस और ओवरीज है ना, इनकी एक्टिविटीज ये गोनाड स्टिमुलेटिंग हार्मोन करता है। और ये कहाँ से रिलीज होगा, एंटीरियर पिट्यूटरी से। डन। नेक्स्ट अगला आ गया आपका एड्रीनोकोर्टिकोट्रोपिक hormones, ACTH। ये फुल फॉर्म जरूर याद रखना, आप देख लो फुल फॉर्म पूछेगा तो एडिनोकॉर्टिकोट्रोपिक hormones, ये फुल फॉर्म याद रखेंगे। It regulates the activity of adrenal cortex. अब समझ में आया, जो इमरजेंसी वाला हार्मोन था वो यहीं से रेगुलेट हो रहा है, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, master gland. I hope concept clear हो रहा है। फुल फॉर्म इसका याद रखना और किसको रेगुलेट करता है ये याद रखना है आपको। Now hormones from the posterior anti, देख लो यहाँ पे डायग्राम देखो, ये देखो भाग, दिस इज एंटीरियर, ये एंटीरियर पार्ट है और ये आपका हो गया पोस्टीरियर, और ये इसका बीच वाला भाग ये है आपका इंटरमीडिएट। ओके, क्लियर? ये हाइपोथैलेमस के नीचे है। Hormones फ्रॉम द पोस्टीरियर, अब ये जो पीछे से रिलीज हो रहे हैं, यानी ये वाला जो, अ, अ, इसका पार्ट है पिट्यूटरी का, ये कौन कौन से हार्मोन रिलीज कर रहा है, उनका फंक्शन क्या है, ये देख लेते हैं। First it releases vasopressin and oxytocin. अब पहला जो हार्मोन है इसमें है आपका vasopressin. It is antidiuretic hormone. It controls blood vessels which with rise in blood pressure. It also acts on kidney increasing the water absorption. अब देख लो, एक वर्ड में बोले तो वैसोप्रेसिन बेसिकली ये हमारे जो किडनी है ना उसमें वाटर एब्जॉर्प्शन का जो प्रोसेस है उसको रेगुलेट करता है। हमको प्यास लगे ये यही रेगुलेट करता है, ठीक है ना। क्लियर हो गया। Vasopressin it contracts blood vessel with rise in blood pressure, यानी हमारे ब्लड प्रेशर को ये इंक्रीज कर देता है। कैसे? जो ब्लड वेसल्स हैं इनको कॉन्ट्रैक्ट करके। जैसे अगर आप पानी फेंक रहे हो पाइप से तो द-, उसका आगे का जब जहाँ से पानी निकल रहा होता है उसको हम दबाते हैं तो प्रेशर बढ़ जाता है ना, वैसा ही ये करता है, ब्लड वेसल्स को कॉन्स्ट्रिक्ट कर देगा तो बीपी बढ़ जाता है, ठीक है। और ऐसा क्यों करता है? ताकि जो किडनी है ना उसमें एब्जॉर्प्शन बढ़ जाए। Clear? Now you see deficiency. अगर हम इसके डिफिशियंसी की बात करें, डिफिशियंसी कॉजेस डायबिटीज इंसिपिडस, वो हमने बोला था आपको डायबिटीज मेलाइटस होता है और डायबिटीज इंसिपिडस वो इंसुलिन वाला हार्मोन वो यहाँ से रेगुलेट हो रहा है। देखो आप कैसे, डायबिटीज मेलाइटस में तो इंसुलिन की कमी हो जाती है, लेकिन ये जो डायबिटीज इंसिपिडस है हमने बोला था वहाँ यूरिनेशन बहुत ज़्यादा होता है, देयर इज फ्रीक्वेंट यूरिनेशन. यहाँ जिसको हो गया ना डायबिटीज इंसिपिडस वो बार बार यूरिनेशन करेगा। Person loses too much water from the body, और बार बार यूरिनेशन करने से उसका शरीर के अंदर से बहुत ज़्यादा वाटर लॉस हो जाएगा और बार बार उसको क्या लगता है, प्यास लगता है। कहाँ से कंट्रोल हो रहा है? पोस्टीरियर पिट्यूटरी से। कौन कर रहा है? वैसोप्रेसिन, उसकी कमी से हो रहा है। डायबिटीज इंसिपिडस वैसोप्रेसिन की कमी से होता है जो पोस्टीरियर पिट्यूटरी में है, ये आपको याद रखना है। इसमें बहुत यूरिनेशन होता है, लोग को बहुत प्यास लगता है और कमजोरी फील होता है। Okay, next will go for the oxytocin. ये oxytocin it stimulates vigorous contraction of the uterus, यानी जब बच्चा पैदा हो रहा होता है तो उस वक्त जो मदर है उसके जो यूटरस के अंदर जो कॉन्ट्रैक्शन होता है ना, पावरफुल कॉन्ट्रैक्शन, कॉन्ट्रैक्शन से बच्चा, अ, बाहर निकल जाता है, मतलब कि ड्यूरिंग द डिलीवरी, डिलीवरी के समय में, तो उस वक्त जो पावरफुल कॉन्ट्रैक्शन होता है ना यूटरस में, वो ये रेगुलेट कर रहा है कौन? ऑक्सीटॉक्सिन। अब ऑक्सीटॉक्सिन की कमी होने लगी है औरतों में, इसलिए नॉर्मल डिलीवरी भी नहीं हो रहा है। और अगर नॉर्मल डिलीवरी के लिए अगर हम जा रहे हैं तो वो, वो, वो जो बेसिकली जो वो जो दवा लगाते हैं ना कुछ घंटे पहले, वो ऑक्सीटॉक्सिन हार्मोन ही होता है जो उनको पहले लगा देते हैं ताकि इनका जो कॉन्ट्रैक्शन है यूटरस का वो स्टार्ट हो जाए और डिलीवरी होने लगे। ठीक है, क्लियर हो गया।
uterus in womens. आगे देखें, next, during pregnancy leading to the birth of a baby, it also stimulates milk ejection after birth. यानी अगर मान लो बच्चा हो गया तो फिर उसके माँ को दूध आना स्टार्ट होता है ना, वो ये ऑक्सीटोसिन हार्मोन की वजह से ही होता है। क्लियर? यही नहीं, जो जानवरों में जैसे काऊ हो गया, बफेलो हो गया, उसके अंदर देखोगे आप, अगर मान लो उसका अगर बछड़ा वगैरह मर गया है तो उसको इंजेक्शन लगाते हैं, लगाते हैं ना, वो यही हार्मोन होता है ऑक्सीटोसिन हार्मोन। अब वो लगा देने के बाद उसका मिल्क मिल्चिंग प्रोसेस, यानी उसके बाद उसको दूध उसका निकाल लिया जाता है काऊ बफेलोस के अंदर। लेकिन वो basically that is very critical, दर्दनाक प्रोसेस है, ऐसा होना करना नहीं चाहिए। क्लियर? तो ये इतने hormones थे आपके सिलेबस के अंदर जिनको पढ़ना है। सो आई होप हमने आपको अच्छे से, देखो मटेरियल तो सारा आपके पास है, बुक के बुक में भी है, लेकिन कुछ जो वर्ड्स थे और जो हार्मोन था वो हमने आपको सिंपल लैंग्वेज में समझा दिया, हम उसमें सफल हुए, इसके लिए हमने ये स्लाइड बनाया था। ओके, वरना सारा टेक्स्ट वगैरह तो आपके बुक में है, लेकिन किस वर्ड का क्या मतलब है, उसका कहाँ से क्या रिलीज हो रहा है, कैसे चीज़ों को लिंक करें, चीज़ों को कैसे आसान बनाए एक नोट्स के फॉर्म में, इसलिए था। So I hope you enjoyed this video. Thank you for watching this video. Please share and subscribe my channel. Okay, thank you, have a great day. जय हिंद।